नमस्कार बच्चो कैसे हैं आप सब प्यारे बच्चो आज कौन सी कहानी सुनाने जा रही हूँ मैं हाँ शेर और चुहे की कहानी एक बार जंगल में एक लंबा सशे सो रहा था और उसके पास वहाँ पर आ गया एक छोटा सा चुहा छोटा सा चुहा लंबे से शेर के शरीर पर खेलने लगा और शेर की जो नीन थी वो खराब हो गई नीन से जगने में शेर बहुत गुस्से में आ गया इसलिए उसने चुहे से कहा कि अब मैं तुम्हें खा जाओंगा तो चुहे ने शेर से प्राथना की कि आप मेरी जान बक्ष दीजिए और मैं बदले में आपकी मदद करूँगा और ऐसा ही हुआ एक बार जंगल में शिकारी आया और उसने इस लंबे से शेर को अपने जाल में पकड़ लिया अब शेर जो है वो जाल से छूटने की कोशिश कर रहा था पर शेर की मदद कौन करे शेर की मदद करने तब पहुँचा वही छोटा सा चूहा और उसने अपने छोटे छोटे दातों से शेर के ऊपर का जो जाल था उसे काट दाला तो बचो लंबे शेर और छोटे चूहे की ये कहानी आपको कैसी लगी? क्यूंकि अब वे दोनों हमेशे के लिए दोस्त बन गए बचो स्कूल जाते समय मेरे रास्ते में एक रेल की पटड़ी आती है मैं अकसर वहां रुक कर जब मैं अपनी गाड़ी में बैठी होती हूँ रुक कर ये सोचती हूँ कि ये जो ट्रेन है ये कितनी लंबी होती है सच में इसे देखकर मुझे बहुत मज़ा आता है मैं डिब्बे ही गिंती रही इतनी लंबी रेल गाड़ी थी डिब्बे के पीछे डिब्बा डिब्बे के पीछे डिब्बा डिब्बे के पीछे डिब्बा सच में बहुत ही लंबी होती है रेल गाड़ी और रेल गाड़ी को अगर हम देखें तो उसके मुकाबले में हमारी गाड़ी तो छोटी इसी लगती है अब मैं आपको सुनाने जा रही हूँ एक कहानी तो बच्चों लाली की कहानी ध्यान से सुनो एक बार लाली अपने पिता की दुकान पर सामान बेच रही थी तब ही वहां एक किसान रसी खरीदने आया किसान ने लाली से कहा क्या मुझे साथ हाथ रसी दोगी लाली ने किसान को रसी दिखाते हुए उत्तर दिया ये रही साथ हाथ रसी किसान रसी को देखकर हैरान सा रह गया और कहने लगा लेकिन यह तो केवल छे हाथ लंबी रसी है ऐसा कैसे हुआ ये सोचती हुई लाली ने तरकीब लगाई लाली ने कहा लो अपने हाथ को इस रसी से नापो फिर उस लंबाई का साथ गुना ले लो तब किसान ने अपने हाथ को रसी से नापा और लाली ने उस रसी का साथ गुना किसान को दे दिया तुम अपनी मां का हाथ और अपना हाथ नापो उनमें क्या अंतर है बच्छो? तुम्हारी मां का हाथ तुम्हारे हाथ से लंबा है, है ना? इसी प्रकार लाली का हाथ भी तो छोटा था, है ना? पिल्कुल, किसान के हाथ से लाली का हाथ छोटा था और इसी लिए वे अंतर आ रहा था अच्छा चोलो, सोचो बच्छो डोर जी, कितने कदमों में सडक पार कर जाएगा? ध्यान से देखो, दो कदम हमें नजर आ रहे हैं, वे रख चुका है तो अब कितने और कदम उसे उठाने होंगे तांकि वो सडक के पार पहुंच जाए देखें, चलो, गिन कर देखते हैं दो कदम वे जल चुका है और कितने और कदम चाहिए? ये सोचना होगा तो हम दो से आगे गिनते हैं तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और दस्वा कदम उसका सडक के पार होगा भाई, बड़ा मज़ा आया ये अंदाजा लगाने में अच्छा, अब ये देखो मेज पर इस कतार में कितने कप रखे जा सकते हैं? जैसे हमने यहां तीन कप पहले से ही रख दिये हैं तो अब आपको सोचना है कि कितने और कप रखे तो चलो, शुरू हो जाओ देखो इसे ध्यान से और अंदाजा लगाओ आप अपनी कापियों में भी इन्हें बना सकते हैं ध्यान से देखो बच्चो सही है मैं भी यही सोच रही थी कि लगभग छे कप और लग जाएं तो यह मेज की कतार पूरी हो जाएगी देखो, तीन लगे हुए है आगे गिने चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ और कतार पूरी हो गई वाह, मेरा अंदाजा तो बिलकुल सही निकला आप बताईए क्या आपका अंदाजा सही निकला अच्छा बच्चो, यहाँ देखो पेड के नीचे क्या पड़ा है? बिलकुल, घड़े पड़े हैं और एक घड़े को दूसरे घड़े के उपर रखा है और इसी वज़े से वो पेड के तने की लंबाई के साथ ऐसा प्रतीक हो रहा है जैसे मुकाबला कर रहा हो तो चलो, इस मुकाबले के बारे में हम भी सोचते हैं पेड की टेहनी तक पहुँचने के लिए एक के उपर एक कितने घड़े रखने होंगे? ध्यान से रेखो दो घड़े पहले से पड़े हैं एक, दो अब टेहनी की तरफ बढ़ते जाते हैं तीन, चार, पांच अरे वाँ पांच मां घड़ा रखते ही मैं तो पहुच गए टेहनी के बिलकुल पास है ना? मेरा अंदाजा सही था अच्छा बच्चो, यहां देखो मम्मा ने कपड़े सूखने डालने हैं है ना? और ये जो कपड़ा है ऐसे कितने और कपड़े टांग कर हम इस पूरी तार को भर सकते हैं? सोचो तो जहरा इस तार पर कितने कपड़े टांगे जा सकते हैं? ध्यान से सोचो एक पहले से टंगा है है ना? तो आपको सोचना है मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसे अगर दो कपड़े और टांग दूँ तो मैं ये पूरी तार को कपड़ों से डग सकते हूं आपको क्या लग रहा है? चलो टांग कर देखते हैं एक पहले से कमीज टंगी है और अब ये मैंने दूसरी टांगी और अब यहां मैंने तीसरी कमीज भी टांग दी और देखो सच में इस तार को पूरे तीन कपड़ों ने ही ढख लिया हमारा ये अंदाजा भी बिलकुल सही था कुछ छोटी तो कुछ लंबी हैं चीजे इर्दगिर्द मेरे आओ बच्चो तुम्हें सिखाओं कैसे इनको मापे हो जाईए तैयार तो बच्चो चीजों को मापने के लिए देखे मैं क्या लाई हूँ यह आप सब किछ मैंटरी बॉक्स में होता है स्केल पुट्टा और यह क्या है यह एक स्पेशल इंची टेप है जो इसमें रोल हो जाता है देखो है ना और यह वो इंची टेप है यह हमारे पास एक स्केल है यानि फुट्रूलर अब इस स्केल को हमने यहां रखा अगर आप यहां ध्यान देए यहां पर 0 लिखा है एक, दो, तीन, चार, पांच इस तरह से बराबर दूरी से यह जो नंबर है यह बढ़ते जा रहे हैं इस तरफ और यह 30 तक हमारे पास इस स्केल पर लिखे हैं यह इसी प्रकार बढ़ता जाता है जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच और यह सब एक दूसरे से बराबर दूरी पर हैं कितनी दूरी पर? एक सेंटीमीटर की दूरी पर कितनी दूरी पर? एक सेंटीमीटर की दूरी पर यानि जीरो से एक, एक सेंटीमीटर एक से दो, एक सेंटीमीटर 2-3, 1 cm, 3-4, 1 cm और 0-4, 4 cm, 0-3, 3 cm, यानि कि इनके बीच में 1 cm का बराबर बराबर अंतर है और जब हम किसी चीज को नापते हैं तो अगर हम उसे 0 पे रखेंगे तो वो जहां तक होगी तो हम उसे उतना लंबा बताएंगे चलिए करके देखते हैं, कुछ नापके देखें सबसे पहले ये मेरे पास एक कैंची है अब इसको मैं इसके 0, इसके कोने को, इसके 0 के साथ यूँ मिला रही हूँ और अब हम इसको देखेंगे, ये कहां तक आ रही है? 12 cm से जरा सकम हम क्या कह सकते हैं कि ये लगभग 12 cm की कैंची है क्योंकि ये 12 cm से लगभग जरा सी कम है तो इसे हम वाइट बोर्ड मार्कर कहते हैं आईए इसे नाप की देखें उसी प्रकार हम इसके 0 के साथ इसका एक छोड लगा देते हैं और देखते हैं ये कितनी दूर तक जा रहा है देखिए इसको हमने 0 पर रख दिया और ये जा रहा है 13 cm से थोड़ा बड़ा यानि ये लगभग 13 cm का है 13 cm से थोड़ा सा जादा अच्छा बच्चो आपकी सहेली राधा की फोटो अब इसको नापने के लिए हम क्या करेंगे ऐसे तो दूर हो गयाना हम इसका 0 पॉइंट पर जो इसकी फोटो है वो जहां से शुरूइव उसको रख देङे आप देखेंगे के इसका सर का सबसे ऊंचा हिस्सा षूज वो कहा चूरा है यहां चूरा है तो हम इसको पढढेंगे यह क्या है क्या लिखा है यहां पर कितना 14 cm कितना सेंटीमीटर 14 cm अब बच्चों हम देखते हैं मोहन मोहन की फोटो भी हमने काटी और उसी प्रकार हम 0 से इसका ये छोर मिला देते हैं और जहां पर ये सबसे हुँचा है वो जो छोर है हम उसका देखेंगे कहां तक जा रहा है है ना तो ये देखिए यहां तक ये 13 cm के पास है लगभग 13 cm हम क्या कहेंगे कि ये जो है तस्वीर लगभग 13 cm लंभी है मोहन की तस्वीर लगभग 13 cm लंभी है जरा सी कम थी इसलिए 13 cm लगभग 13 cm अब इस खोड़े को देखते हैं ये कितना लंबा है देखे यह है इसका 0 चोर पर हम इसका पाउं रख देते हैं और क्योंकि यह इसका सर है तो सर और पाउं जहां एक समान हो यहां हमने इसका पाउं रखा और यहां देख रहे हैं हम यह कहां तक जा रहा है 19 सेंटीमीटर के पास तो 19 से जरा सजादा है हम क्या बोलेंगे ये घोडा लगबख 19 cm लंबा है कित्ना? 19 cm 0 से 19 cm तो ये लगबख 19 cm लंबा है अच्छा बच्चो अब आपके सामने क्या है हाँ 2 मौमबतियां बिलकुल सही इसमें से एक मौमबति लंबी है और एक मुंबती छोटी अब आप बताएए कौन सी लंबी है और कौन सी छोटी है हाँ बिलकुल सही ये वली छोटी है और ये वली लंबी है तो अब हम क्या करेंगे अगर हमने देखना हो कि ये कितनी लंबी और कितनी छोटी है तो पहले हम लंबी वाली को यहीं 0 पर रखते हैं और देखते हैं ये किधर तक जाती है देखिए 24 cm से भी लंबा तो हम इसको लगभग 24 cm बड़ी वाली मुम्बती लगभग 24 cm तक और अब छोटी वाली मुम्बती को हम यहां रखते हैं और देखते हैं कितनी लंबी है ये लगभग 18 cm 24 और अठरा इस तरह से अमें ये पता चल रहा है क्योंकि 24 अठरा से जादा है तो ये मुम्बती लंबी है और ये मुम्बती इसके मुकाबले में छोटी है छोटी और लंबी अरे आप यही है हाँ देखिए मैं रवड के साथ ये सब कुछ मिटा रही थी आपके पास भी रवड होगी कभी आपने उसको नापा है आए नाप के देखें बच्चा ज़रूरी नहीं हर बार हम 0 पर रखेंगे हमें अगर समझना हो कि कैसे नापते हैं तो हम इनको कहीं से बीच से भी रख सकते हैं जैसे मान लीजिए हम 10 पर रख दे हम इस 10 पर एक चोड रख देते हैं तो ये कहां तक जा रहा है देखिए 10 पर रखा और ये गया हमारा 13 सेंटीमीटर से थोड़ा सा आगे इसका मतलब है कि 10 के बाद 11 यानि 1 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर 13 यानि 3 तो यह लगबग 3 cm लंबी रबड है इसी प्रकार देखे हमारे पास यह शौपनर है अगर हम इसको नापे और हमने इसका यह चोड़ रखा 10 cm पर और यह भी 13 cm से ज्यादा है और 14 से कम तो हम कहेंगे यह भी लगबग 3 cm लंबा शापनर है इस पर हमने रखी मार्चीज की तीली तो इसको नाप के देखें देखो यहां से यहां तक इसमें कितने cm है मार्चीज की तीली में ध्यान से देखो एक, दो, तीन, चार बिल्कुल माचीज की तीली 4 cm लंबी है अच्छा अब इस पासे को देखो और यहीं cm के पास इसको इस तरह से रख दो अब देखो यह कितने cm का है पासे का हर किनारा 1 cm का है देखो, इसको किसी भी किनारे से रख दें यहां पूरा 1 cm अरे, बच्चो, छिपकली कहां से आ गई है हमारे इस कागस पर अब आ ही गई है, तो देखें यह कितने cm लंबी है एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यारा, बारा, तेरा पच्चो, छिपकली 13 cm लंबी है अरे, वो गई, भाग गई छिपकली चलो, इस पत्टे को देखो यह कितने cm लंबी है एक, दो, तीन, चार 4 cm लंबी लग रही है आपको क्या लग रही है? अरे, वाँ, आपको तो अच्छी से गिंदा आ गया है कि कैसे cm देखते हैं? मैं हमारी मदद करने आई है, रिंकी हेलो अच्छो रिंकी आपको हेलो कह रही है तो चलो, हम इसी का नाप लेते हैं हो जाए, मेरे साथ चुरू रिंकी यहाँ खड़े हो जाओ ठीक है अब हम देखेंगे रिंकी की बाजू कितनी लंबी है और क्यूंकि हम यह कारियर cm में करेंगे तो हम एंची टेप का cm वाला जो साइट है उसको इसके शोल्डर पर यानि कि इसके कंदे पर रखकर इसकी पूरी बाजू, इसकी बड़ी उंगली तक हम नाप सकते हैं अगर हमें बताना हो कि इसकी बाजू कितनी लंबी है यानि कि 27 cm 0 से लेकर 27 cm है ना असान और अगर हमें इसकी मान लिजी ऐसी ड्रेस ही सिलनी है तो हमें इसकी इतनी बाजू देखनी है कि हम इसकी बाजू कितनी बनाएं ड्रेस की तो हम 0 से लेकर यहां तक यह देखो इधर तक खतम हो गई इसकी ड्रेस इतनी बाजो बनानी है तो यह आया 9 सेंटीमिटर इतना असान अब अगर हमें इसकी कमर नापनी हो तो हम इसको इसकी कमर के आसपास इस तरह से घुमा नेंगे देखिए गुमाया और फिर जहां तक यह आ रही है इसके उपर यहां देखो इसको क्रॉस किया 38 यानि की 38 सेंटीमिटर है ना असान अब अब हम जितनी इसकी ड्रेस लंबी बनेगी वो नापते हैं फिर से इसकी कंदे तक रखा सीधा नीचे तक ले गए हमें ड्रेस इतनी लंबी चाहिए अरे यह देखिए यह लगभग 40 सेंटीमिटर देखा बच्चो आप अपना और अपने साथियों का भी नाप ले सकते हैं बुडिया का माथा नाप ना हो तो इस प्रकार मैंने आपको पहले भी नाप लेना सिखाया ना ऐसे करेंगे देखो और यह आ गया इसके सर का माप और इस प्रकार आप इसकी बाजू का माप ले सकते हैं इस प्रकार आपने यह माप लेने हैं और उन्हें अपने इस तरह के चार्ट के अंदर लिख लेना है तो बच्चो इस प्रकार से एक टेबल बना लीजिए जहां लिखा हो नाक, कलाई, सिर, कान ऐसे आप कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको नापना है और यहां पर आपने अपना नाप, जब आप नापेंगे वो लिखना होगा और यहां पर आपने जो भी गुडिया या खिलोना आप नाप रहे हो उसका नाप लिखना होगा तो इस प्रकार आप अपना चार्ट बना सकते हैं ना और नाप नाप के लिख सकते हैं मुझे लगता है ऐसा कारे करके आपको बहुत आनन्द आने वाला है तो मैं आपको बताओं कैसे करेंगे हम एक मीटर की रसी बनाए तुमने दुकानदारों को एक मीटर राड से कपड़ा नापते हुए देखा होगा एक मीटर की अपनी रसी बनाने के लिए एक मीटर राड और एक रसी का इस्तेमाल करो रसी के एक सिरे पर एक गांठ बांद लो मीटर राड को रसी के साथ रखो रसी पर एक मीटर का निशान बनाओ और एक गांठ लगाओ अब इन दो गांठों के बीच की लंबाई एक मीटर हुई यह हुई तुम्हारी मीटर की रसी अगर तुम्हें मीटर राड ना मिले तो तुम नापने वाले फीते का इस्तिमाल करो मीटर कितना होता है एक मीटर 100 सेंटी मीटर के बराबर होता है बच्चो ये दोनों बच्चे एक दर्जी के पास गए हैं चलो इनका वारतल आप सुनते हैं मैं एक लंबा कुट्टा बनवाना चाहता हूँ अपने कुट्टे के लिए दो मीटर कपड़ा लो और मेरे लिए एक लंबी स्कुट्ट बनाने में कितना मीटर कपड़ा लगेगा तुम्हें तीन मीटर की जरूरत होगी चलो जियोमेटरी बॉक्स वाला स्केल लो और उसे गौर से देखो इसमें कितने सेंटिमीटर है देखो आपके geometry box वाला scale यह याद रखना बड़ा scale नहीं उठाना है geometry box वाला scale उठाना है और इसमें कितने cm तक निशान लगे हैं ध्यान से देखो तो बच्चो ग्रह कार्य ध्यान से सुनो आपको अपनी घर की हर चीज को ध्यान से देखना होगा और बताना होगा उनमें से कौन सी लंबी और कौन सी छोटी है और फिर उन्हें अपनी drawing की copy में बनाना होगा है ना मनो रंजक ग्रह का रहो देखो मैं आपको कुछ बताती हो ये मैंने बनाई दो मचलिया इनमें से एक छोटी है और एक बड़ी है ना कितना मज़ा आया मैंने drawing भी बनाई और ये भी बताया कि इनमें से ये छोटी है और ये बड़ी और यहां लिख भी दिया अब मैं बनाऊंगी ये मोमबत्ती ये बन गई मेरी छोटी मोमबत्ती और ये रही लंबी मोमबत्ती बस इतना आसान ग्रह कार्या है आपका आप भी इसी प्रकार के चित्र बनाओ ला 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 कुछ छोटी तो कुछ लंबी है चीजे इर्द गिर्द मेरे बच्चो इस कार्य में मुझे तो बहुत मज़ा आया आपको कैसा लगा? है नर आसान चीजों को ना पले न? तो क्यों न यही आपका ग्रह कारे होना चाहिए? ऐसा कीजिए आपको जो अपने छोटे छोटे टॉइस पसंद हैं जो आपके खिलोने हैं आप इनहें ना पिए और यही आपका ग्रह कारे है और एक टेबल बना के रख लीजिए और फिर आप सब को समझा सकते हैं कि देखिए पिता जी मेरा ये कचुआ इतना बड़ा है और इससे छोटी ये मेरी छोटी सी छिपकली है आपके जितने भी खलोने हैं उन सब को आप इसी तरह से माप सकते हैं और टेबल में लिख सकते हैं तो बच्चो इसी के साथ मैं आपकी इजाज़त लूँगी हसते गाते हुए कुछ चोटी तो कुछ लंबी हैं चीजे इर्द गिर्द मेरे चलो बच्चो शुरू हो जाओ इन सब को आप डालो बाई बाई